Good morning students. Welcome to online classes. Hope you all doing well these days. Stay safe, stay home. Now students, today I am going to explain chapter 3 बच्चों की हंसी। तो जैसा कि स्टूडेंट्स प्रीवियस क्लासेस में हमने इस चैप्टर के मौखिक प्रश्न शब्दार्थ का अध्ययन किया था। आज हम इसके लिखित प्रश्नों का अध्ययन करेंगे स्टूडेंट्स। निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर लिखिए। क, दोपहर के समय पाठशाला से लौटते हुए बच्चे कहाँ खेलने जाते थे? सो स्टूडेंट्स, जिस कहानी के आधार पर पूछा जा रहा है कि दोपहर के समय पाठशाला से लौटते हुए बच्चे कहाँ खेलने जाते थे, तो उत्तर है स्टूडेंट्स, दोपहर के समय पाठशाला से लौटते हुए बच्चे दानव के बगीचे में खेलने जाते थे। सो स्टूडेंट, जैसा कि बताया जा रहा है कि दोपहर से लौटते वक्त पाठशाला से स्टूडेंट्स बच्चे दानव के बगीचे में खेलने जाते थे। ख, दानव ने बच्चों से भयावही आवाज़ में क्या कहा? तो दानव ने बच्चों से भयावही आवाज़ में क्या कहा था स्टूडेंट्स, यह इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। उत्तर है, दानव ने बच्चे से भयावही आवाज़ में कहा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ग, दानव ने अपने बगीचे में कैसा दृश्य देखा? स्टूडेंट, जैसा कि बोला जा रहा है इस कहानी के आधार पर दानव ने बच्चों दानव ने अपने बगीचे में कैसा दृश्य देखा? उत्तर है, दानव ने अपने बगीचे में एक अनुपम दृश्य देखा। बगीचे की चार दीवारी में एक बड़ा सा छेद हो गया था, उसमें से बच्चे बगीचा में घुस आए थे। तो उन दानव ने देखा स्टूडेंट्स कि अपने बगीचे में कि बच्चे चार दीवारी में एक बड़ा सा छेद करके उसमें घुस आए हैं। घ, बगीचे में एक छोटा सा बच्चा क्यों रो रहा था? तो स्टूडेंट्स बोला जा रहा है बगीचे में एक छोटा सा बच्चा क्यों रो रहा था? उत्तर है, बगीचे में एक छोटा सा बच्चा इसलिए रो रहा था क्योंकि वह इतना छोटा था कि डालियों को छू भी नहीं सकता था। तो बगीचे में एक बालक इसलिए रो रहा था क्योंकि वह डालियों को छू भी नहीं सकता था। अंग, लास्ट क्वेश्चन, दानव का दृश्य कैसा, दानव का हृदय कैसे पिघल गया? सो स्टूडेंट्स, यहाँ पूछा जा रहा है दानव का हृदय कैसे पिघल गया? छोटे से बच्चे की रोने की आवाज़ सुनकर दानव का हृदय पिघल गया। तो स्टूडेंट्स, छोटे से बच्चे की रोने की आवाज़ सुनकर दानव का हृदय पिघल गया।